नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 17 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में मिले कोविड 19 के 5000 से ज्यादा मामले। शराब पीने वाले अब हो जाए सावधान। Bihar बोर्ड इंटर परीक्षा का Admit Card हुआ जारी। Bihar में कैथी लिपि से रोजगार के बम्पर अवसर। यूपी Bihar सीमा पर रहेगी पैनी नजर, तो नदियों में भी होगी पेट्रोलिंग। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में मिले कोविड 19 के 5000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 5410 मामले की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 35,508 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो Arharia में सैंतालीस, Arwal में छियासठ, औरंगाबाद में अड़सठ, बांका में एक सौ पांच, बेगूसराय में एक सौ उनासी, भागलपुर में एक सौ नवासी, भोजपुर में एक सौ दो, बक्सर में साठ, दरभंगा में एक सौ पचहत्तर, east Champaran में बयासी, गया में छप्पन, गोपालगंज में अड़तालीस, जमुई में पैंतालीस, jehanabad में अठारह, kaimur में अंठावन, कटिहार में इक्यानवे, khagaria में उनचास, kishanganj में छियासी, lakhisarai में ग्यारह, madhepura में एक सौ इकतीस, madhubani में चौसठ, munger में एक सौ उनसठ, Muzaffarpur में तीन सौ तैंतीस, nalanda में एक सौ चार, nawada में छत्तीस, Patna में पंद्रह सौ पचहत्तर, purnea में दो सौ अड़तालीस, rohtas में बहत्तर, saharsa में एक सौ अड़तालीस, Samastipur में तीन सौ उनचास, saran में एक सौ बयालीस, shiekhpura में दस, sitamarhi में इकहत्तर, siwan में नब्बे, sheohar में तीस, supaul में इकतालीस, vaishali में एक सौ बयालीस, West Champaran में नवासी मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा दूसरे राज्यों से इकतालीस सैंपल की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर एक लाख छप्पन हजार छह सौ उनसठ सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान पांच हजार आठ सौ नौ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे जानकी वल्लभ शास्त्री की। आचार्य जानकी वल्लभ शास्त्री Hindi और संस्कृत के कवि, लेखक और आलोचक थे। शास्त्री जी का जन्म Bihar के गया जिले के मैगरा गांव में हुआ था। उन्होंने 2010 में पद्मश्री सम्मान लेने से मना कर दिया था। इसके पहले भी उन्होंने पद्मश्री नहीं स्वीकारा था। वो छायावादोत्तर काल के सुविख्यात कवि थे। उत्तर प्रदेश सरकार ने उन्हें भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित किया था। आचार्य का काव्य संसार बहुत ही विविध और व्यापक है। वो थोड़े से कवियों में रहे हैं जिन्हें Hindi कविता के पाठकों में से बहुत मान सम्मान मिला है। प्रारंभ में उन्होंने संस्कृत में कविताएं लिखी, फिर महाकवि निराला की प्रेरणा से Hindi में आए थे। शराब पीने वाले अब हो जाए सावधान। Bihar में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाए जाने को लेकर सरकार तत्पर होकर काम कर रही है, लेकिन अगर आप अभी भी नहीं समझे हैं तो आपको संभलने की जरूरत है, क्योंकि Bihar में शराबबंदी कानून को ज्यादा प्रभावी बनाने के लिए सरकार और सख्त कदम उठाने जा रही है और एडवांस तकनीक के उपयोग की योजना पर काम शुरू हो गया है। यानी कि अब ब्रेथ एनालाइजर में फूंक मारने वालों की फोटो को खींचा जाएगा। ब्रेथ एनालाइजर से जांच में अगर शरीर में अल्कोहल का प्रमाण मिला तो उसकी रीडिंग के साथ फोटो भी सेव कर ली जाएगी। इस तरह फूंक मारने वालों का फोटो सहेजना भी सरकार के लिए अब संभव हो जाएगा। इसके साथ ही बाद में पकड़े जाने पर सरकार यह जान सकेंगे कि उस व्यक्ति को इससे पहले कितनी बार पकड़ा गया है। उस रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।
नवोदय विद्यालय समिति ने निकाली रिक्तियां। नवोदय विद्यालय समिति ने सहायक आयुक्त, महिला स्टाफ नर्स, सहायक अनुभाग अधिकारी, लेखा परीक्षा सहायक, कनिष्ठ अनुवाद अधिकारी, कनिष्ठ अभियंता, अश्वलिपिक, कंप्यूटर ऑपरेटर, खानपान सहायक, कनिष्ठ सचिवालय, इलेक्ट्रीशियन, सह plumber, lab attendant, mess helper, multitasking staff के कुल मिलाकर उन्नीस सौ पच्चीस पद पर आवेदन की मांग की है। इसके साथ ही अगर हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास मानविकी, विज्ञान, वाणिज्य में स्नातक डिग्री, पीजी या टेन प्लस टू या समकक्ष, नर्सिंग में बीएससी या संबंधित विषय में बीकॉम, डिप्लोमा, टेन प्लस टू और शॉर्ट हैंड और टाइपिंग ज्ञान या प्रासंगिक में आईटीआई व्यापार दसवीं पास होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 10 फरवरी 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट navodaya dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। छठे चरण के तुरंत बाद सातवें चरण की भर्ती करेगी नीतीश सरकार। Bihar में कोविड 19 की तीसरी लहर के बीच में असमंजस की स्थिति देखने को मिल रही थी, क्योंकि उन्हें इस बात की आशंका थी कि शायद कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के कारण शिक्षक नियोजन के काम को रोक दिया जाएगा, लेकिन सरकार इस बार रुकने के मूड में नजर नहीं आ रही है। यही कारण है कि छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तुरंत बाद सातवें चरण की भर्ती नीतीश सरकार करना शुरू कर देगी, क्योंकि Bihar के स्कूल में बड़े पैमाने पर खाली पड़े पद ऐसे ही रखे हुए हैं। ऐसे में राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी की यही कोशिश है कि जल्द से जल्द शिक्षक नियोजन का काम पूरा कर लिया जाए। इसको लेकर ही बीते दिन उन्होंने कहा कि पंचायतों, ब्लॉक और शहरी स्थानीय निकाय के स्तर पर पचासी सौ से अधिक भारतीय एजेंसियों में से केवल बारह सौ में प्रक्रिया अधूरी रह गई थी। इसको आज से शुरू किया जाएगा। Bihar बोर्ड इंटर परीक्षा का एडमिट कार्ड हुआ जारी। Bihar बोर्ड ने इंटर परीक्षा 2022 के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। इसके तहत जो भी विद्यार्थी इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं वो अपना एडमिट कार्ड ले सकते हैं। बता दें कि आपको बता दें कि एडमिट कार्ड समिति की website inter two two dot Bihar board online dot com पर इकतीस जनवरी तक अपलोड रहेगा। इस तय समय में आपको एडमिट कार्ड लेना होगा। साथ ही आपको यह भी बता दें कि विद्यार्थियों को एडमिट कार्ड उनके संबंधित शिक्षण संस्थान के प्रधान समिति द्वारा वेबसाइट से डाउनलोड कर अपनी हस्ताक्षर और मुहर के साथ उपलब्ध करवाया जाएगा। बिना साइन और मुहर के एडमिट कार्ड मान्य नहीं होगा। इसी के साथ ये साफ है कि इंटर बोर्ड की परीक्षा अपने तय समय एक फरवरी से शुरू हो जाएगी। Bihar में इस साइट से ऑनलाइन बनवाए चरित्र प्रमाण पत्र। अगर आप भी अपना चरित्र प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनवाना चाहते हैं तो हमारी ये खबर आपके लिए कुछ खास है। अब तक ऐसा देखा गया है कि चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए लोगों को कार्यालयों के चक्कर लगाने पड़ते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है। चौदह अगस्त से ही ऑनलाइन चरित्र प्रमाण पत्र बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत लोगों को service online dot Bihar dot G O V dot I N पर ऑनलाइन आवेदन करना होता है। जानकारी और दस्तावेज अपलोड होते ही इसकी जानकारी थाने को मिल जाती है। अमूमन थाने द्वारा आठ दिन में रिपोर्ट चरित्र सत्यापन कार्यालय को मिल जाता है, जिसके तुरंत बाद सत्यापन कार्यालय चरित्र प्रमाण पत्र निर्गत कर आवेदक के मेल पर भेज दिया जाता है, जिसको लोग अपने सिस्टम और मोबाइल फोन पर डाउनलोड कर लेते हैं।
Bihar समेत कई राज्यों में बीस हजार एटीएम लगाएगी यह company. India one payments limited आरंभिक सार्वजनिक निगम लाने की तैयारी में जुट गई है। इस सबके बीच अर्धशहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राहकों को नकदी उपलब्ध करवाने के लिए अगले चार से पांच साल में बीस हजार एटीएम लगाने की योजना है। इसको लेकर कंपनी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यपालक अधिकारी के श्रीनिवास ने जानकारी साझा कर दी है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि कंपनी उत्तर प्रदेश, Bihar और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों पर ध्यान केंद्रित करना जारी रखेगी, जहां एटीएम की उपलब्धता फिलहाल कम है। हमें इस बात का ध्यान है कि ग्रामीण इलाकों में जब कोई ग्राहक हमारे एटीएम से आठ से नौ किलोमीटर को का सफर तय करके आता है तो वो पैसे निकालने में सक्षम हो जाता है। ऐसे में कंपनी अगले साल पूर्वोत्तर क्षेत्र में एटीएम लगाने पर विचार कर सकती है। पछुआ हवा ने पूरे Bihar में बढ़ाई कनकनी। Bihar के कई जिलों में पछुआ हवा का प्रवाह जारी है, जिसके कारण ही ठंड का असर लोगों के जीवन में देखने को मिल रहा है। आलम कुछ यूं है कि शाम ढलते ही लोग कनकनी के कारण घरों में दुबके नजर आए। इसका इस कपकपाती ठंड से प्रदेशवासियों को फिलहाल कोई राहत मिलने की हालांकि उम्मीद नहीं जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार अगले दो तीन दिनों में मौसम में कोई खास बदलाव होने की कम उम्मीद है। न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट दर्ज होगी, जिससे ठंड पड़ेगी और उन्नीस जनवरी तक बारिश के आसार बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि मौसम शुष्क बना रहेगा। Patna की बात करें तो यहाँ सुबह में कुहासा छाया रहेगा और पछुआ हवाओं के चलने से धूप में गर्मी महसूस नहीं हो सकती है। सूरज ढलते ही ठंड बढ़ जाएगी और Patna का न्यूनतम तापमान बीते दिन की बात करें तो शून्य दशमलव दो डिग्री लुढ़क कर ग्यारह डिग्री दर्ज किया गया। राजधानी का अधिकतम पारा इक्कीस दशमलव दो डिग्री रिकॉर्ड किया गया। Bihar में मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव के फैसले का विरोध जारी। हाल ही में Bihar सरकार ने Bihar नगरपालिका संशोधन अध्यादेश दो हज़ार बाईस को जारी कर दिया, जिसके तहत जनप्रतिनिधियों के अधिकारों को छीनकर मेयर और डिप्टी मेयर के प्रत्यक्ष चुनाव का फैसला लिया गया। लेकिन इस नए अध्यादेश का कुछ लोगों ने तो स्वागत किया, लेकिन कुछ लोग इसका लगातार विरोध कर रहे हैं। Patna नगर निगम के पूर्व उप महापौर रूपनारायण मेहता ने सरकार के इस फैसले का विरोध करते हुए कहा है कि नए अध्यादेश से शहरी स्वायत्त शासन की शक्तियों के विकेंद्रीकरण की जगह केंद्रीयकरण होगा। Bihar सरकार के कैबिनेट में यह कानून पास कर दिया गया है, लेकिन यह न्याय संगत नहीं है। जिस तरह प्रधानमंत्री का चुनाव लोकसभा के सदस्य और मुख्यमंत्री का चुनाव विधानसभा के सदस्य करते हैं, ठीक उसी तरह नगर निकाय चुनाव में निगम पार्षद ही महापौर और उप महापौर का चुनाव कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो महापौर, उप महापौर, निगम पार्षद का चुनाव भी दलीय आधार पर होना चाहिए। यूपी Bihar सीमा पर रहेगी पैनी नजर तो नदियों में भी होगी पेट्रोलिंग। उत्तर प्रदेश में अगले महीने विधानसभा चुनाव का आयोजन होने वाला है, जिसमें Bihar की राजनीतिक पार्टियां भी जोर शोर से हिस्सा लेने वाली है। हालांकि राजनीतिक पार्टियों को चुनाव का हिस्सा बन ही रही है, साथ ही यूपी Bihar के बॉर्डर से भी कई गतिविधियों के होने की आशंका जताई जा रही है। यही कारण है कि यूपी Bihar के बॉर्डर पर चौकसी बढ़ाई जाएगी, साथ ही नदियों में भी पेट्रोलिंग का काम किया जाएगा। इस लिहाज से दोनों राज्यों की पुलिस सामंजस्य स्थापित कर विशेष तैयारी की जा रही है। इसके लिए बाईस और उनचास पुलिस पिकेट स्थापित किए जा रहे हैं, साथ ही अतिरिक्त फोर्स की तैनाती भी की जा रही है। बाईस थानों और छब्बीस चौकियों के पुलिसकर्मियों के अलावा पैरामिलिट्री फोर्स के जवान भी काम संभालने वाले हैं।
Bihar सरकार का खजाना भरेगी इस जिले की काली पहाड़ी। महाभारत कालीन जमालपुर की ऐतिहासिक काली पहाड़ी पर्यटन के मानचित्र पर जल्द ही दिखने वाली है, क्योंकि जिला प्रशासन की तरफ से इसकी कवायद शुरू कर दी गई है। काली पहाड़ी में बनी नहर में नौका विहार को शुरू करना है। इसके साथ ही नक्शा और भूमि सर्वे का काम भी शुरू हो गया है। काली पहाड़ी नहर और वाटर फिल्टर नहर में नौकायान की तैयारी है, जिसका डीपीआर बनाकर पर्यटन विभाग को भेजा जाएगा। उम्मीद है कि इस स्थल के बन जाने से Bihar सरकार अपना खजाना भरने में कामयाब रहेगी। मिली जानकारी के अनुसार पर्यटन के क्षेत्र में विकसित होने वाले जमालपुर काली पहाड़ी नहर में नौकायान का सफल संचालन में गंगा का पानी और पहाड़ से निकलने वाले झरने के पानी को संजोकर इसे जमीनी रूप दिया जाना है। इसको लेकर गंगा नदी से पाइपलाइन के जरिए जो पानी रेलवे और पेयजल आपूर्ति योजना के लिए लाया जा रहा है, उसका उसमें इस्तेमाल होगा। Bihar में कैथी लिपि से रोजगार के बम्पर अवसर। कैथी लिपि नौवीं सदी के आसपास सुनने में मिलती थी, जिसके बाद अब एक बार फिर से इसकी गूंज Bihar में सुनाई देने लगी है। कारण है कि नौवीं सदी की कैथी लिपि आज इक्कीसवीं सदी में बम्पर रोजगार के अवसर दे रही है, जिसके तहत ही दरभंगा जिला के कुशेश्वर स्थान की मुहिम गांव के Nitish Kumar कैथी से Hindi ट्रांसलेशन का काम कर अच्छी कमाई कर रहे हैं। उनके पास अब Bihar के कई जिलों के अलावा झारखंड के रामगढ़, रांची, हजारीबाग और उत्तर प्रदेश के गाजीपुर से जमीन के दस्तावेजों का Hindi में ट्रांसलेशन कराने के लिए लोग पहुंचते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि नीतीश मूल रूप से एक प्राइवेट अमीन है। वो कैथी के सामान्य दस्तावेज का पृष्ठ अनुवाद करने के एक हजार से लेकर पांच हजार तक का चार्ज करते हैं। वो एक एनजीओ के माध्यम से अमानत का प्रशिक्षण भी देते हैं, साथ ही साथ लोगों को कैथी भी सिखाते हैं। Patna पायरेट्स ने बेंगलुरु बुल्स को दी मात। इन दिनों प्रो कबड्डी लीग का आठवां सीजन चल रहा है। इसके तहत ही बीते दिन यानी कि रविवार को खेले गए मुकाबले में Patna पायरेट्स ने बेंगलुरु बुल्स को अड़तीस इकतीस से हराने में कामयाब रही। इससे पहले शुक्रवार को खेले गए मैच में Jaipur Pink Panthers Patna Pirates को अड़तीस और अट्ठाईस से हराने में कामयाब रही थी, जिसके बाद ही अब Patna पायरेट्स ने वापसी की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Patna पायरेट्स ने इस सीजन में अब तक कुल दस मुकाबले खेले हैं, जिसमें से सात में से उसमें जीत मिली है। वहीं दो मैच में हार का सामना करना पड़ा। ईएसआईसी ने Bihar में छियानवे पदों पर निकाली वैकेंसी। Bihar में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अहम सूचना। सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने युवाओं के लिए विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली है। उम्मीदवार अपर डिवीजन क्लर्क, स्टेनोग्राफर और मल्टीटास्किंग स्टाफ के पद पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। पूरे देश के अलग अलग क्षेत्र से इन पदों के कुल तीन हजार आठ सौ सैंतालीस पदों पर भर्तियां निकाली है। ऑनलाइन आवेदन पंद्रह जनवरी दो हजार बाईस से पंद्रह फरवरी दो हजार बाईस तक भर सकते हैं। कोरोना टीकाकरण अभियान के एक साल पूरे होने पर स्वास्थ्य मंत्री ने प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य कर्मियों को दी बधाई। Bihar समेत देश भर में कोविड 19 टीकाकरण को बीते दिन एक साल पूरा हो गया। उसके बाद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री Nitish Kumar सहित स्वास्थ्यकर्मी और राज्यवासियों को बधाई दी है। इस दौरान उन्होंने कहा कि सबके सहयोग से स्वास्थ्य विभाग ने लक्ष्य के अनुरूप टीकाकरण का काम संपन्न किया है। देश भर में जहां लगभग एक सौ सत्तावन करोड़ टीकाकरण किया गया, वहीं दूसरी तरफ Bihar में दस करोड़ सत्तर लाख से ज्यादा लाभार्थियों को टीका लगाने का काम किया जा चुका है। सोलह जनवरी को ही इस अभियान को शुरू किया गया था देश भर में, जिसकी शुरुआत हुई थी। वहीं प्रदेश में भी इस अभियान को जोर शोर से चलाया गया।
यूपी में काबा गाने पर ट्रोल हुई नेहा। अपने गाने के कारण सुर्खियों में रहने वाली नेहा सिंह राठौर एक बार फिर से सुर्खियों में आ गई हैं। इस बार उन्होंने यूपी में काबा गाकर सुर्खियां बटोरी हैं। आलम कुछ यूं है कि यूपी में काबा गीत गाने के बाद Bihar की गायिका नेहा सिंह राठौर सोशल मीडिया पर ट्रोल होने लगी है। रविवार की सुबह गायिका नेहा सिंह ने अपने यूट्यूब और फेसबुक पर अपना नया पॉलिटिकल गाना रिलीज किया, जिसके बाद वो ट्रोल होने लगी। इसके बाद दोपहर को नेहा फेसबुक पर लाइव आई और भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि IT cell ने मेरे नाक में दम कर दिया है, फेक आईडी से कॉमेंट किए जा रहे हैं। लोजपा नेता राजेंद्र सिंह की हुई अब घर वापसी। आगामी पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव से पहले ही Bihar के राजनीतिक गलियारे में घर वापसी का सिलसिला जारी है। हाल ही में जदयू में घर वापसी होने के बाद बीते दिन लोजपा नेता राजेंद्र सिंह की भी घर वापसी भाजपा में हो गई, जिसके बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल के बेतिया स्थित आवास पर लोजपा नेता ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। अपने दर्जनों कार्यकर्ताओं और समर्थकों के साथ भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल की मौजूदगी में राजेंद्र सिंह ने पार्टी की सदस्यता ली। इसके बाद डॉक्टर संजय जायसवाल ने कहा कि राजेंद्र सिंह हमारे सम्मानित नेता थे, कुछ आपस में विवाद हुआ था जिसे समाप्त कर उनकी घर वापसी कर दी गई है, जिससे आने वाले समय में पार्टी को बहुत फायदा होगा। सम्राट अशोक के मुद्दे पर Bihar कांग्रेस अब आई सामने। जदयू की तरफ से नाटककार द्वारा सम्राट अशोक की तुलना औरंगजेब से किए जाने के मुद्दे में भाजपा लगातार सफाइयां पेश कर रही है, लेकिन जदयू सुनने का नाम नहीं ले रही। इन सब के बीच अब कांग्रेस की भी एंट्री इस मुद्दे में हो गई है। यही कारण है कि विरोधियों के बाद अब अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य और Bihar प्रदेश कांग्रेस के पूर्व उपाध्यक्ष प्रवीण कुशवाहा ने इस मामले को लेकर बीते दिन अपना बयान जारी किया है। साथ ही कहा कि अखिल भारतीय कांग्रेस के साथ Bihar प्रदेश कांग्रेस भी प्रियदर्शी सम्राट अशोक के मुद्दे पर अत्यंत गंभीर है। विश्व में बौद्ध धर्म का संदेश को पहुंचाने वाले चक्रवर्ती सम्राट अशोक को अपमानित करने वाले दयानंद सिन्हा को दिए गए तमाम सम्मान भाजपा नेतृत्व वाली केंद्र सरकार तत्काल वापस ले। भाजपा की तरफ से प्राथमिक दर्ज कराना सिर्फ नौटंकी है। ऐसा करके भाजपा सिर्फ जख्म को ढकने की कोशिश कर रही है। भाजपा ने जदयू को कहा मर्यादा में रहने, तो जदयू ने संजय जायसवाल को बता दिया अज्ञानी। सत्ता पक्ष के दो दल कहने को तो साथ में है, लेकिन इनके बीच जारी बयानबाजी अंतरकलह के साफ संकेत दे रही है। शराबबंदी पर भाजपा की तरफ से जदयू को घेरने के बाद अब जदयू ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल को अज्ञानी बता दिया है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि Bihar में लगातार शराबबंदी के बीच शराब पीने के कई मामले सामने आने के बाद संजय जायसवाल की तरफ से कानून की समीक्षा करने की बात कही गई थी, यानी कि भाजपा ने सीधे तौर पर नीतीश सरकार को कटघरे में खड़ा किया था। इसके बाद क्या था, जदयू को उनका यह बयान नागवार गुजरा, जिसके बाद जदयू की तरफ से पार्टी के प्रवक्ता अभिषेक झा ने भाजपा अध्यक्ष संजय जायसवाल को अज्ञानी करार दे दिया, जिसके तहत उन्होंने कहा कि थोड़ा ज्ञानवर्धन कर लीजिए अध्यक्ष जी। गोपालगंज में जहरीली शराब कांड एक उदाहरण है, जहां जहरीली शराब बेचने वाले लोगों को सजा भी हुई है। अब घर बैठे बैठे आसानी से अपने आधार का बदले नंबर। आधार कार्ड के बिना किसी भी बड़े काम का पूरा होना मुश्किल है। इसका इस्तेमाल अब आपकी पहचान के रूप में होता है। ये बहुत सी सुविधाओं के लिए अब जरूरी हो चुका है, इसलिए आपके आधार में सही मोबाइल नंबर होना भी बहुत जरूरी है। ऐसे में अगर आपका भी नंबर आधार में पुराना है या नया नंबर ले लिया है तो तुरंत अपना नया नंबर अपडेट करें। अपने आधार कार्ड पर अपना फोन नंबर अपडेट करने के लिए सबसे पहले U I D A I web portal ask dot U I D A I dot G O V dot I N पर जाए, वहां फोन नंबर जोड़े जिसे आप अपडेट करना चाहते हैं। आपको दिए गए बॉक्स में सुरक्षा उद्देश्यों के लिए एक कैप्चा कोड टाइप करना होगा। आपको ओटीपी भेजे ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और अब अपने फोन नंबर पर भेजे गए ओटीपी को दर्ज करना होगा। अब submit OTP and proceed option पर क्लिक करें। विराट कोहली की कप्तानी छोड़ने पर हैरान दिखे रोहित शर्मा। टेस्ट कप्तानी को अलविदा विराट कोहली ने कह दिया है, जिसके बाद से क्रिकेट के एक युग का अंत हो गया। उनके इस फैसले से जहां उनके प्रशंसक काफी गमगीन दिखे, वहीं टीम के उपकप्तान रोहित शर्मा भी बहुत हैरान दिखे। इसको लेकर बीते दिन रोहित शर्मा ने अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट भी किया, जिसमें उन्होंने प्रतिक्रिया में शॉक्ड होने की बात कही है। तो साथ ही ये भी कहा कि कोहली को आगे के जीवन के लिए शुभकामनाएं, जिसके तहत उन्होंने लिखा कि शॉक्ड लेकिन भारतीय कप्तान के तौर पर सफल कार्यकाल के लिए शुभकामनाएं, आगे के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं विराट कोहली। हालांकि अब विराट कोहली के टेस्ट कप्तानी छोड़ने के बाद उनकी जगह पर कौन कप्तानी संभालेंगे, यह देखने वाली बात होगी। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। मुगल बादशाह अकबर ने सोलह सौ एक को असीरगढ़ के अभेद किले में प्रवेश किया। स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता से जर्मनी के लिए उन्नीस सौ इकतालीस में रवाना हुए। भारतीय ओलंपिक संघ के महासचिव रणधीर सिंह ने अपने पद से दो हज़ार नौ में इस्तीफा दिया। उन्नीस सौ तेईस में Hindi साहित्यकार रामगीर राघव का जन्म हुआ। उन्नीस सौ पैंतालीस में Hindi फिल्मों की गीतकार और पटकथा लेखक जावेद अख्तर का जन्म हुआ। असम के फिल्म निर्माता, प्रसिद्ध साहित्यकार और स्वतंत्रता सेनानी ज्योति प्रसाद अग्रवाल का उन्नीस सौ इक्यावन में निधन हुआ। भारत के प्रसिद्ध मार्क्सवादी राजनीतिज्ञ ज्योति बसु का दो हज़ार दस में निधन आज के दिन हुआ था। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव सोलह जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार चार सौ पचास रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम अड़तालीस हजार नौ सौ सत्तर रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो इकसठ हजार सात सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे। किसानों को नहीं मिल रही खाद से राजद भी दिखा परेशान। Bihar के किसान इन दिनों खाद के लिए काफी ज्यादा परेशान है, जिसके बाद उनकी परेशानी अब विपक्षी दलों को भी साफ तौर पर नजर आने लगी है। यही कारण है कि बीते दिन राजद के प्रदेश प्रवक्ता और विधायक डॉक्टर रामानुज प्रसाद और प्रदेश महासचिव भाई अरुण कुमार ने किसानों को हो रही दिक्कत पर अपना बयान दिया दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि राज्य में यूरिया खाद का संकट बना हुआ है। किसान यूरिया खाद के लिए लाइन लगाकर लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हें खाद उपलब्ध नहीं हो रही है। किसानों को यूरिया ब्लॉक में खरीदना पड़ रहा है। राज्य सरकार को किसानों की परेशानी से कोई मतलब नहीं रह गया। सरकार का कोई भी कार्यक्रम सफल नहीं हुआ। शराबबंदी का कानून बनने के बाद भी घर घर इसे पहुंचाया जा रहा है, वहीं खाद्य किसानों को नहीं मिल रहा है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अप्पू सिंह, मिन्नत आलम, अविनाश कुमार, अजीत कुमार, राजी अहमद, नेहा सिंह, अभिनव, मनीष कुमार, मोहम्मद आजाद, रुपेश कुमार, मोहम्मद अजमेर, राजीव झा, प्रीति कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार विराट कोहली के कप्तानी छोड़ने के बाद किस खिलाड़ी को कप्तान बनाने का फैसला लेना चाहिए? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।